दोस्तों इस वीडियो में आप देखेंगे अमरूत के फलो में कीरे क्यों लगते हैं और उसका उपचार कैसे करें या अमरूत के जो तना होता है पोधा होता है उसमें कीरे क्यों लगता है और उसको उपचार आप कैसे कर सकते हैं इसमें दो परकार से बताया गया है एक तो इस परकार से बताया गया है कि जिस समय आप अमरूत का पोधा लगा रहे होते हैं उस समय कैसे उपचार करना होता है और दूसरा इस तरीके से बताया गया है कि पोधा लगा लेने के बाद इस परकार से देख रहे हैं कि पोधा जब लग जाता है और फूर्ट आने लगता है तब उसमें कीट जो होता है वो पकर लेता है या पकरने लगता है तो उसका उपचार कैसे किया जाता है वो दोनों वीधी बताया गया है चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे तो चलिए अब किसान भायो वीडियो हैं जब आप पौधा आप अपने खेतों में या गमले में लगा लिए होते हैं तो उसके बाद जो होता है कि फुरूटिंग या फ्लावरिंग के जब समय आता है तो उसमें कीट पकरने का चांस जादा होता है तो किसान वह कीट उसमें कुछ इस परकार से पकरता है कि आपके पौधे के जो अमरूद का पौधा होता है उसको अगल बगल में देखेंगे कि हरा भरा कोई घास होता है उस घास के माध्यम से कीट जो होता है आपके अमरूदों तक पहुंच जाता है या पेर पौधे या जंगल टाइप का होता है उसके सहारे कीट जो होता है यहां तक तो ऐसी करके जो फ्रूट होता है या जो फ्लाबरिंग होता है वहां तक चला जाता है उसके बाद जैसे धीरे-धीरे फ्रूट बड़ा हो रहा होता है उसके अंदर जो होता है जो कीट होते हैं वो भी बड़ा हो रहा होता है तो उसको खतम करने के लिए किसानवयो अगर रहा होगा तो इस परकार से आप जो होते हैं कि इसको फटीकेशन कर सकते हैं तो इसको जर में क्या रखना है वो आगे देखेंगे वीडियो में अगर आप जब पौधा लगा रहे होते हैं तब के बाद करें तो इस परकार से देख रहे हैं कि गधा खोद लेते हैं खोद ले बीच में एक महिने के बाद जो होता है पोधा लगाना होता है तो आप अम्रूत का पौधा यहाँ पर लगाते हैं तो जिस समय आप इस पौधे को अम्रूत को लगाएंगे उस समय आपको परकार से जर को साफ करके और जर के चारो साइट से चार इंची छोर करके चारो साइट से और खुरपी से एक फिट दूरी तक जो होता है इसको खुदाई करें और चार इंची गहराई में और उसके बाद जो होता है जर में जो होता है कि कार्बो फ्यूरान जो होता है ओ लेले इस परकार से देख रहे हैं ये का पोधा होता है अगर एक से-奶शव का पोधा है तो उसमें chiar की रखे और इससे ऊपर आप 83 सकितने पोधा है और 5-7 साल अगर पॉधा है तो उसमें 50 गराम रख सकते हैं चारों चाछी। और उसको भर से उसके बाद देखेंगे जो आपके अमरुदों की पौधे फ्रूट लाएगा ओ निरोगर होगा और बिल्कुल रोग से मुख्त होगा कभी भी इसमें जो होता है कि होगा ओ टो कीट नहीं लाएगा तो सीजन में साल में किट जो होता है वो नहीं लगता है अब बात करते हैं किसान भयों कि बहुत से ऐसे किसानभाई होते हैं कमेंट कर रहे होते हैं हमारे पोधे में Hoot, worshipYaChipिया चुपीटिया जो होता है वो पकर लेता है तो उसके खलाबरिंग हो रही होती है उस समय इस दवा को इस्तेमाल जरूर करें आप इमीडा कलोपीड ले इमीडा कलोपीड 17.8% SL में जो देख रहे हैं ये दवा को ले करके दे सकते हैं ये आम लीची अमरूद जो होता है उसके उपर आप इसको छिरक सकते हैं और मात्रा जो रखना है किसान भायो आपको 5 लिटर में जो होता है कि 1 ml रखे और इस दर के हिसास से जो पोधा होता है उसके उपर आप एस्प्रे कर दे तो ना तो उस पर चीटी लएगी और नहीं जो होगा इंसेक्ट यानि जो कीरा होता है वो भी लएगा कीरा से भी बचा करेगा जो तन होता है उससे भी बचाब करेगा जो इसके आसब में जो देखेंगे कि बहुत सेंड़े जो बटक रहा होता है चोटे-चोटे-चोटे जो घ्री घ्रीश वो इसके रिद्ग्रीज होगा वो नहीं घूमेगा जिसके चलते आगे देखेंगे कि आपके पोधे में फ्रूटिंग जो होता है वो ज्यादा होने लाएगा जह कारण क्वान्टिटी और क्वालिटी में आपको फड़क देखने को मिलेगी